हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पार्ठ ग्यारा है हमारा चाहता हूँ ठीक है जो एक कवीता है ये एक देश भक्ती कवीता है जिसमें कवी ने अपना सब कुछ भारत माता को और देश को समर्पित किया है मातर भूमी से गहरा लगाव भाव कवी को उस पर तन मंधर न्योचावर कर देने की प्रेर ना देता है वो इतना लगाव अपनी मातर भूमी से इतना प्रेम करता है ऐसा करने पर भी कवी की तरपती नहीं होती तरपती मतलब उसको संतुष्टी नहीं होती और वे चाता है कि वे मातर भूमी पर और कुछ भी नियुचावर कर दे कुर्बान कर दे ठीक है तो चलिए हम अपनी कवीता पढ़ते हैं मन समर्पित, तन समर्पित, और यह है जीवन समर्पित, चाता हूं देश की, मन समर्पित क्या है, कभी अपने मन को समर्पित करता है, ठीक है कि मेरा मन है वो आपको समर्पित है, जैसा आप आग्या होगी, करवा होगी, मेरा मन वही करेगा, और मेरा तन मतलब मेरा शरीर भी आपको ही समर्पित है, ठीक है? मेरा शरीर और मन वही करेंगे जो आपके लिए सही होगा और ये जीवन समर्पित, और मेरा पूरा जीवन ही आपको समर्पित है चाता हूँ देश की धर्ती तुझे कुछ और भी देदू आगे उन्होंने मातरभूमी को क्या कहा है? कि मैं ये चाहता हूँ कि मैं सिर्फ अपना तनूर मनी तुम्हें ना दू बल्गी और भी बहुत कुछ तुमको मैं दे दू मा एकिंचन, एकिंचन होता है बिल्कुल सामाने या साधारन मा एकिंचन कि मा मैं तो एक साधारन मा किसको कहा है भारत माता को ठीक है धरती मा को कि मा मैं तो क्या हूँ एक साधारन हूँ बिल्कुल तुछ सा आदमी हूँ प्राणी हूँ किन तू इतना कर रहा फिर भी निवेदन निवेदन प्रातना लेकिन फिर भी मैं इतनी तुमसे प्रात्ना कर रहा हूँ थाल में लाउं सजाकर भाल जब स्विकार कर लेना दया काव है समर्पन आगे देखी कवी ने क्या कहा है कि थाल में लाउं सजाकर कि जब मैं थाल में रखकर या सजाकर लाउं भाल होता है मस्तिसक छीक है बाल मन मस्तक अपना सर जब मैं अपना मस्तक किसी थाल में सजा कर आपको मतलब वो अपने सीश को दान में देने की बात कर रहा है स्विकार कर लेना दया कवह समर्पन तो तुम उसको स्विकार करना चीक है मेरे वो समर्पन को जो मैं सीज समर्पित करूँगा तुमें तुम उसे दहा के साथ में स्विकार करोगी आगे गान समर्पित प्राण अर्पित गान मतलब मेरे जो गान है गीत है वो भी सब कुछ तुमें ही समर्पित है मैं तुमें सौपता हूँ और मेरे प्राण भी क्या है तुम्हें ही समर्पित है रक्त का कनकन समर्पित है और मेरे शरेर में जो खून की बूंदे है वो एक एक बूंद तुम्हारे लिए है तुम्हें को समर्पित है चाता हूँ देश की धर्ती तुझे कुछ और भी दूँ आगे क्या कहा है कवी ने क मैं तुben और भी बहुत कुछ देना चाहता हूँ, देखी इतना सब कुछ देने के बाद भी कवी को संतुष्टी नहीं है तरपती नहीं है वो और भी बहुत कुछ देना चाहता है अपनी भारत मा को आगे मा दो तलवार को लगाव ने देरी बांद दो कसकर कमर पर ढाल मेरी भाल पर मल दो चरण की दूल थोड़ी सीश पर आचीश की छाया घनेरी देखे, मां दो तलवार को लगाओ ने देरी मां मुझे तलवार दो, तुम देर मत करो ठीक है, बांद दो कसकर कमर पर ढाल मेरी और मेरी कमर पर तुम कसकर ढाल बांदो और मेरे हाथ में एक तलवार दे दो यह किसलिए का है कि अपने भारत मा की रक्षा के लिए भाल पर मल दो चरण की भाल मतलब मस्तिस्क मेरे मस्तिस्क पर मल दो मतलब लगा दो चरण मतलब अपने पैरों की दूल मतलब दूल ठीक है और क्या करो मेरे मात्य पर अपने पैरों की थोड़ी सी दूल लगा दो शीज पर आसीज की छाया घनेरी सीज मतलब सर और मेरे सर के ऊपर आशीज मतलब आशिरवाद मेरी सर के उपर आशिरवाद की चाया गनेरी बहुत सारी चाया इसका मतलब है मेरे सर पर तुम बहुत सारा आशिरवाद है दे दो रख दो आगे स्वपन अर्पित स्वपन मतलब सपने मेरे सपने भी तुम्हे समर्पित है तुम्हारे है प्रसन अर्पित और मेरे जो प्रसन है जो कुछ मेरे आप से प्रसन है वो भी सब कुछ मैं आपको ही सौपता हूँ आयू का शंशं समर्पित और मेरी जिन्दगी का, मेरी उम्र का, मेरी आयू का प्रतिक पल हर शंट तुम्ही ही मैं अर्पित करता हूँ चाहता हूँ देश की धर्ती तुझे कुछ और भी दे दूँ और फिर बाद में क्या कहा है कि देश की धर्ती हे माता मैं तुझे बहुत कुछ देना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं और भी कुछ तुम्हें दे दू तोड़ता हूँ मोह का बंदन शमा दो आगे क्या कहा है कवी ने कि मैं तोड रहा हूँ महू का चीख है मौहो का जो बंदन है तुम्हारे साथ मेरा कि इसके अप यह अपने घर के लिए बोला है उन्होंने कवी ने अपने घर वालों को के लिए ईलाई ने बोली है कி मैं आप से अपने मोहा जो लगाओ का बंदन बंदा हुआ मेरा रिष्टों का बंदन है उसको मैं तोड रहा हूँ शमा दो और मुझे शमा करना ठीक है कि मैं ऐसा कर रहा हूँ गाव मेरे द्वार घर आंगन शमा दो और अब कभी ने देखो किस से शमा मांगी है अपने गाव से शमा मांगी है ठीक है अपने घर परिवार से शमा मांगी है ठीक है कि मुझे तुम शमा कर देना मैं तुम लोगों से रिष्टा और मो तोड़ रहा हूं क्योंकि मुझे अपनी भारत माता के लिए रहना है उनी के लिए काम करना है आज सीधे हाथ में तलवार दे दो और बाएं हाथ में ध्वज को थमारो सीधा हाथ मतलब दाया हाथ मेरे दाएं हाथ में तलवार दे दो और बाएं हाथ में द्वज दे दो मेरे हाथ में ठीक है मेरे देश का ये सुमन लो सुमन होते हैं फूल ये फूल ले लो ये बब चमन होते हैं बगीचा ये उपवन ठीक है तो ये पूरा बगीचा तुम ले लो मातर भूमी को कहा है कि हे मातर भूमी तुम ये फूल भी तुम्हारे हैं जितने फूल लगें सब कुछ तुम्हारे हैं और ये पूरा बगीचा भी तुम्हारा है इसे भी तुम ले लो नीड का तरण तरण समर्पित और नीड होता है घर ठीक है घर का तरण तरण का मतलब हो गया कोना कोना तुमको ही समर्पित है चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दे दू और आखिरी में फिर कभी ने क्या का है कि हे धरती मा ए मातरगू में मैं चाहता हूँ कि तुम्हें बहुत कुछ मैं दे दूं तो यह कवीता थी आपकी चाहता हूं जो एक बहुत अच्छी थी कवीता है तो इसको आप पढ़ोगे एक पार और इसका आर्थ समझोगे ठीक है बाकी का अभ्यास आप प्रसनुतर कॉपी में करोगे धन्यवाद